हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आज बात करेंगे टू Top Stocks जो कि एसआईपी के लिए बेस्ट हैं एंड करंट लेवल पे भी उनमें इन्वेस्ट किया जा सकता है। आज के दिन में मार्केट काफ़ी डाउन था, निफ्टी एंड बैंक निफ्टी दोनों ही अराउंड तीन परसेंट डाउन होके बंद हुए थे। ये जो दो स्टॉक जिनकी बात करेंगे वो हाई ग्रोथ पोटेंशियल रखने वाले स्टॉक है एंड पहला जो स्टॉक है वो स्मॉल कैप कैटेगरी से है एंड सेकंड जो स्टॉक है वो लार्ज कैप कैटेगरी से है। वीडियो के एंड में एक बोनस शेयर के भी बारे में बात करेंगे जो भी काफ़ी अच्छे फंडामेंटल्स रखने वाला है एंड करंटली काफ़ी अच्छे वैल्यूएशन पे अवेलेबल है। सबसे पहला स्टॉक है sumitomo chemical. Sumitomo chemical currently 367 के लेवल पे ट्रेड कर रहा है एंड वन ईयर का अगर रिटर्न देखा जाए तो अराउंड 30 परसेंट का रिटर्न इस स्टॉक ने दिया है। अगर इसके इंपॉर्टेंट कुछ रेशियोज़ की बात करें तो ये 18,000 करोड़ मार्केट कैप की कंपनी है, मीन्स ये एक स्मॉल कैप बेस से रिलेट करती है। आर ओ सी 32.3% है एंड आर ओ ई 24% है। पी रेशियो थोड़ा हाई हायर लेवल पे है जो कि 49 के लेवल पे दिखता है, वेयर एज इंडस्ट्री का पी 26 पे नज़र आता है। sumitomo chemical जो है ये क्रॉप प्रोटेक्शन से रिलेटेड चीज़ें मैन्युफैक्चर करती है, like plant nutrition, grain fumigation, rodent control, household insecticide and animal nutrition. तो इनका जो बिजनेस है डायरेक्टली एग्रीकल्चर से रिलेटेड है। अगर एग्रीकल्चर अच्छा होगा इंडिया में एंड मानसून अच्छा होगा तो ऑटोमेटिकली इनका बिजनेस ज़्यादा अच्छा ग्रो करेगा एंड पिछले चार साल से ये कंपनी बहुत अच्छा कर रही है। अगर ज्योग्राफिकल डाइवर्सिफिकेशन की बात करें तो डोमेस्टिक से 75% का रेवेन्यू आता है एंड अगर इनके प्रोडक्ट ब्रेकअप की बात करें तो इंसेक्टिसाइड से सबसे ज़्यादा इनका रेवेन्यू आता है जो कि 51% है। उसके बाद हर्बिसाइड से 19% का रेवेन्यू आता है, फंगीसाइड से 12% का, प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर से 11% का, मेटल फॉस्फेसाइड से 7% का एंड अदर जेनरिक की अगर बात करें तो उससे 71% का एंड स्पेशलिटी से 29% का रेवेन्यू जनरेट करती है कंपनी। मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी की बात करें तो पांच मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी इंडिया में है, जिनमें से तीन गुजरात में, एक महाराष्ट्र में एंड एक दादरा नगर हवेली में है। डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क भी इस स्टॉक इस कंपनी का काफ़ी अच्छे लेवल का है, काफ़ी रोबस्ट डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है, जिसमें 190 प्लस ब्रांड है इनके पास, 13,000 प्लस डिस्ट्रीब्यूटर है एंड 10 प्लस टेक्निकल टेक्निकल एक्टिव्स है, 40,000 प्लस डीलर है अक्रॉस द इंडिया. अगर इनके ग्रोथ स्ट्रेटजी की बात करें तो कंपनी जो है अपने एक्सपेंशन पे काफ़ी ध्यान देती है एंड 15% तक का जो कंसोलिडेटेड ईबीटा का 15% एवरी ईयर अपनी मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ के अपग्रेडेशन पे खर्च करती है, जिससे कि इनके प्रोडक्ट सॉलिड हो सके एंड मार्केट में टिक पाए। अगर इनके ईयर ऑन ईयर बेसिस पे रिजल्ट की बात करें तो एफ वाई एटीन के अंदर कंपनी अराउंड नाइनटीन इलेवन का रेवेन्यू जनरेट करती थी, वो एफ वाई नाइनटीन के अंदर बढ़ के ट्वेंटी टू ट्वेंटी थ्री हुआ है। एफ वाई ट्वेंटी के अंदर twenty four forty three, F Y twenty one के अंदर ट्वेंटी सिक्स फोर थ्री। अगर इसके रेवेन्यू की सी ए जी आर रिटर्न की बात करें तो इलेवन पॉइंट फोर परसेंट की दर से ये ग्रो किया है। वहीं अगर ईबीटा की बात करें तो ईबीटा twenty six point six percent से ग्रो किया है। एंड वहीं प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 33.5% से सी ए जी आर रिटर्न के ग्रो हुआ है। एंड ये अगर रेवेन्यू के टाइम्स अगर कंपेयर करें तो थ्री टाइम्स दिखता है, जो कि इस पर्टिकुलर स्पेस की कंपनी के लिए काफ़ी अच्छी बात है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर बात करें तो प्रमोटर्स के पास मैक्सिमम स्टेक देखने को मिलेगा, जो कि अराउंड 75% का है। एफ आई आई के पास 1.32% का स्टेक है, जो कि एफ वाई मार्च 20 से अगर आप देखेंगे तो लगातार इंक्रीज होता हुआ दिखेगा। डी I I के पास भी 6.13 का परसेंट का स्टेक है, जो कि मार्च 20 के बाद से लगातार इंक्रीज हो रहा है। पब्लिक के पास 17% की होल्डिंग है। सेकंड स्टॉक जिसकी बात करेंगे वो है डिवीज लेबोरेटरी। डिवीज लेबोरेटरी के स्टॉक की बात करें तो वो 4940 के लेवल पे करंटली अवेलेबल है एंड लास्ट वन ईयर के अंदर 37% के रिटर्न इस स्टॉक ने दिए हैं। अगर इसके कुछ इंपॉर्टेंट रेशियोज की बात करें तो ये 1,31,370 करोड़ की कंपनी है। ये एक लार्ज कैप स्पेस से बिलोंग करती है, जिसका R O C and R O E दोनों ही काफ़ी अच्छे लेवल पे नजर आते हैं। एंड पी रेशियो 61.5 है, जो कि इस पर्टिकुलर स्पेस की अगर इंडस्ट्री के से कंपेयर किया जाए तो काफ़ी ज़्यादा दिखता है। लेकिन ये एक ऐसी कंपनी है जो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे अपने अच्छे रिजल्ट देती है, प्लस अपने एपीआई जनरेशन के बिजनेस के अंदर भी काफ़ी अच्छा कर रही है एंड मैक्सिमम जो रेवेन्यू है वो एक्सपोर्ट से आता है। इस वजह से इनका पी रेशियो थोड़ा एक्सपेंसिव लेवल पे आपको नजर आएगा। तो इस स्टॉक को आप किसी भी डिप पे बाय कर सकते हैं या अगर एसआईपी के तौर पे बाय करें तो भी काफ़ी अच्छी स्ट्रेटजी साबित होगी। प्रोडक्ट पोर्टफोलियो की अगर बात करें तो लीडिंग जेनरिक एपीआई ये बनाती है एंड न्यूट्रास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स बनाती है, custom synthesis of API and global companies के लिए इंटरमीडिएट्स भी बनाती है। And it has a product portfolio of around 122 products across various therapeutic areas. Geographical revenue की बात करें तो 85% इनका जो रेवेन्यू है वो एक्सपोर्ट से आता है। एंड अगर ब्रेकअप की बात करें तो 47% रेवेन्यू ओनली यूरोप से आता है एंड 23% रेवेन्यू अमेरिका से, इंडिया से 15% एंड एशिया से 11% का and rest of the world से 4% का रेवेन्यू आता है। अगर डिवीज लैब के रिजल्ट की बात करें एंड ये सारे फिगर्स करोड़ में नजर आएंगे आपको। एफ वाई एटीन के अंदर तीन हज़ार आठ सौ इक्यानवे करोड़ का रेवेन्यू कंपनी ने जनरेट किया था।
वही एफ वाई नाइनटीन में बढ़ के चार हज़ार नौ सौ छियालीस हुआ, वही एफ वाई ट्वेंटी में पाँच हज़ार तीन सौ पचानवे हुआ एंड एफ वाई ट्वेंटी वन के अंदर छः हज़ार नौ सौ उनहत्तर करोड़ का रेवेन्यू कंपनी ने जनरेट किया है। अगर इसके सी ए जी आर परसेंटेज की बात करें तो वो fifteen point six nine percent से ग्रो हुआ है। वहीं इनका प्रॉफिट आफ्टर टैक्स लगातार ग्रोइंग नजर आएगा फ्रॉम एफ वाई एटीन से लेके एफ वाई ट्वेंटी वन तक। एंड अगर इसके सी ए जी आर रिटर्न की बात करें तो twenty two point six four percent से प्रॉफिट आफ्टर टैक्स कंपनी का ग्रो हुआ है। इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर बात करें तो प्रमोटर्स के पास 51.95% का स्टेक है, एफ आई आई के पास 20% का, डी आई आई के पास 16% का एंड पब्लिक के पास ओनली 11% का स्टेक नजर आता है। मीन्स 89% स्टेक जो है promoter, F I I and D I I के पास नजर आता है। तो ये स्टॉक भी काफ़ी अच्छा है जिसको आप एस I P stock के रूप में एवरी मंथ इस स्टॉक को बाय कर सकते हैं। अब आती है बोनस शेयर की बात, तो बोनस शेयर जो है उसके काफ़ी अच्छे फंडामेंटल्स हैं एंड एक स्मॉल कैप स्टॉक है जिसके R O C and R O E दोनों ही 40% से ऊपर नजर आते हैं एंड जो उसके quarter result and year on year result दोनों ही काफ़ी अच्छे दिखते हैं। स्टॉक का नाम है computer age management services, that is C A M S. ये अपने रिसेंट हाई जो कि अराउंड 4070 के आसपास था वहाँ से 25% के डिस्काउंट पे अवेलेबल है। एंड आप देख सकते हैं कि जो ये रेड लाइन नज़र आ रही है ये 50 डे का मूविंग एवरेज है। स्टॉक इसको क्रॉस करने की बार बार ट्राई कर रहा है बट अभी तक इस स्टॉक ने डिसाइसिवली इस पर्टिकुलर लेवल से ऊपर की क्लोजिंग नहीं दी है। जब स्टॉक इस पर्टिकुलर लेवल से ऊपर की क्लोजिंग देगा तो इसमें बुलिशनेस देखने को मिल सकती है। एंड ये छोटी-छोटी कैंडल जो यहाँ पे बन रही है ये इस स्टॉक में इस पर्टिकुलर लेवल पे एक्यूमुलेशन को दिखाती है एंड आने वाले टाइम में ये स्टॉक काफ़ी अच्छी रैली दिखा सकता है। तो टोटल तीन स्टॉक के बारे में आज बात की है। फर्स्ट था sumitomo chemical, सेकंड था डिवीज लैब एंड थर्ड है सी ए एम एस। तो इन तीनों ही स्टॉक में बाइंग करने से पहले आप अपना खुद का एनालिसिस जरूर करें, as this is this video is only for educational purpose. Plus अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you for watching this video.